एक नए और अनोखे तरीके से बनाएंगे आज हम बैंगन की ऐसी रेसिपी कि सभी उंगलियां चाटते रह जाएंगे। जो लोग बैंगन नहीं खाते वो भी बैंगन खाने लगेंगे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों आज हम बनाएंगे baingan ki sabji और वो भी अनोखे तरीके से। काफ़ी लोगों को दोस्तों बैंगन पसंद नहीं होता, तो आज की वीडियो में हम बैंगन को अलग तरीके से बनाएंगे जिससे सभी बैंगन खाएंगे। जो लोग बैंगन से मुंह मोड़ लेते हैं वो भी बैंगन खाने लगेंगे, बच्चे हो या बड़े, सबको ये रेसिपी पसंद आएगी। तो चलिए बनाते हैं आज baingan ki sabji. तो यहाँ पर मैंने लिए हैं इस तरह से आप बैंगन लें। बैंगन लेकर दोस्तों आपने इसको पहले अच्छे से धो लेना है और साफ़ करना है। साफ़ करके ही हम इसे काटेंगे। तो बीच में से आप कट कर लीजिए। जो ये ऊपर वाला पार्ट है, अगर आप इसको पसंद करते हैं तो रहने दें, क्योंकि इसका ये टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। अगर नहीं पसंद करते तो इसको हटा सकते हैं। तो देख लीजिए पहले आपके बैंगन अंदर से ठीक हैं या नहीं। तो इस तरीके से मैंने ये काट लिए हैं और इसको ना लंबे लंबे पीसीज में काटेंगे, जैसे मैं काट रही हूँ बस इस तरीके से ही काटेंगे। तो इस तरीके से मैंने ये काट लिया है। काट कर दोस्तों आपने इसको रखना है साइड और लेंगे यहाँ पर आलू। आलू को भी इस तरह से आपने छील कर धो लेना है पहले, और धो कर दोस्तों आपने इसको भी लंबे लंबे पीसीज में काट लेना है। जैसे हमने बैंगन काटे थे वैसे ही हमने आलू को भी काट लेना है। तो देखिए आलू हमारे कट चुके हैं। इसको काटने के बाद क्या करेंगे दोस्तों, आपने धो लेना है आलू को ताकि इनका स्टार्च वगैरह निकल जाए। और गैस पर रखते हैं कढ़ाई। कढ़ाई में आपने डालना है तेल, और तेल डालकर दोस्तों आपने बैंगन को फ्राई करना है। जैसे मैं कर रही हूँ बस ऐसे ही आपने डालकर इसको फ्राई करना है। फ्राई करके दोस्तों अगर हम बैंगन को बनाएंगे ना, इसका टेस्ट दुगना हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से ये पक जाना चाहिए, यानी सिक्सटी परसेंट तक ये पक जाना चाहिए तेल में। तो ये तो मेरे फ्राई हो चुके हैं। इनको निकाल लेते हैं, किसी झारे में निकाल लेते हैं या छलनी में निकाल ले ताकि इनका सारा ऑयल बाहर निकल जाए, बिल्कुल भी ऑयली आपकी सब्जी ना बने। वैसे भी दोस्तों आपकी सब्जी ये ऑयली नहीं बनेगी जिस तरीके से हम बना रहे हैं। आप इस तरीके से एक बार बनाकर ज़रूर देखना। और अभी इसी तेल में ही हम डाल लेते हैं आलू जो हमने काट के रखे थे, और इनको भी हमने फ्राई कर लेना है। फ्राई इनको भी दोस्तों सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट ही करेंगे। तो देखिए इस तरह से अल्ट पल्ट करते हुए ये भी फ्राई हो गए हैं। फ्राई होके क्या होता है, इनके ऊपर लेयर सी आ जाती हैं जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और ज़्यादा मेहनत भी आपको नहीं करनी पड़ती और ज़्यादा टाइम भी सब्जी को बनने में नहीं लगता। फटाफट से आपकी सब्जी बनकर रेडी हो जाती है और खाने में तो इतनी टेस्टी कि आप हर बार ऐसे ही बनाना चाहोगे। तो ये भी हम निकाल लेते हैं बैंगन के साथ, झारे में निकाल लें ताकि इनका सारा ऑयल बाहर निकल जाए। तो अब दोस्तों लेते हैं कोई पैन या फिर ये कढ़ाई भी आप ले सकते हैं, इसमें से तेल निकाल कर। मैं ले रही हूँ अलग से पैन। पैन में डालेंगे एक चम्मच ऑयल, ज़्यादा नहीं डालेंगे, एक चम्मच ऑयल डालेंगे।
या फिर आप इससे भी कम कर सकते हैं। और डालेंगे यहाँ पर तेज पत्ता तोड़कर डाल दिया है मैंने और छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का डालते हैं। दालचीनी हमारी हेल्थ के लिए बहुत बढ़िया होती है। जो लोग वज़न घटाना चाहते हैं दालचीनी का ज़रूर सेवन किया करें और सर्दी जुकाम से भी बचाती है हमें दोनों चीज़ें। हार्ट के लिए भी बहुत ही बढ़िया है तेज़ पत्ता भी और दालचीनी भी। तो इस तरीके से मैंने डाल दी है दालचीनी भी और यहाँ पर डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा और डाल लेते हैं इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर और ऊपर से डालेंगे दो से तीन कटी हुई लहसुन। ये मैंने पहले ही काट कर रख ली थी, तो इस तरह से लहसुन आप ज़रूर डालें। लहसुन का टेस्ट इसमें बहुत ही गजब का आता है और अगर आप नहीं खाते लहसुन तो स्किप कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर लेंगे एक कटा हुआ प्याज इस तरीके से, आप चाहे तो इसका पेस्ट भी ले सकते हैं। मैंने काट कर रखा हुआ था प्याज पहले ही, वो डाल देते हैं और इनको थोड़ा सा भून लेते हैं। थोड़ा सा भूनने के बाद दोस्तों आपने इसमें डालना है एक चम्मच डालेंगे इसमें देगी मिर्च या फिर आप काश्मीरी लाल मिर्च भी ले सकते हैं और एक छोटा चम्मच ही डालेंगे यहाँ पर हल्दी पाउडर। इनको मिक्स कर देते हैं। साथ में डालेंगे एक कटा हुआ टमाटर और इनको मिक्स कर देना है आपने और अच्छे से इनको पकाना है। तो देखिए कुछ टाइम बाद ये इस तरह से हो गया है, टमाटर हमारा पक चुका है। और थोड़ा सा इसमें डाल लेते हैं पानी ताकि मसाले हमारे जले नहीं और एकदम से पक जाएं। तो इस तरीके से आपने मसाला तैयार कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों आप हींग भी डाल सकते हैं और थोड़ा सा पानी मैं और ले रही हूँ ताकि इसकी ग्रेवी सी बन जाए अच्छी सी। और ग्रेवी बनने के बाद दोस्तों आप इसमें डालेंगे वही बैंगन और आलू जो हमने फ्राई करके रखे थे। तो देखिए इस तरीके से मैंने बैंगन और आलू डाल दिए हैं और इनको हल्के हाथ से मिक्स करना है, एकदम से नहीं चलाएंगे, बस हल्का हाथ रखना है आपने इसको मिक्स करते हुए। अब दोस्तों इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच या फिर आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। एक चम्मच डालेंगे इसमें नमक और ये है धनिया कटा हुआ, इस तरीके से आपने डालना है और इनको हल्के हाथ से ही मिक्स करना है क्योंकि हमारी ये चीज़ें पकी हुई हैं। अगर हम ज़्यादा इसको मिक्स करने लगे रफली तो ये टूट सकती हैं, हमने इसको तोड़ना नहीं है, बस इस तरीके से हमने मिक्स कर लेना है और दो मिनट इसको ढककर पका देना है। ज़्यादा नहीं पकाएंगे क्योंकि सब्जियां हमारी ऑलरेडी पकी हुई हैं। तो इस तरीके से दो मिनट के बाद दोस्तों आप चेक कर सकते हैं एक बारी, अगर आपके आलू वगैरह अच्छे से पक चुके हैं तो गैस बंद कर दीजिए, नहीं तो एक मिनट और चला लीजिए, आपकी सब्ज़ी बहुत ही अच्छे तरीके से रेडी हो जाएगी। तो अब हमारी सब्ज़ी देखिए बनकर रेडी हो गई है। अब गैस बंद कर देते हैं और गैस से नीचे उतार लेते हैं। तो देखिए कितनी सुंदर सब्ज़ी बनी है हमारी। इस तरीके से दोस्तों आप बनाएंगे ना तो बच्चे भी उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे, वो दोबारा भी ऐसे ही बनाने को कहेंगे आपको। तो इस तरीके से दोस्तों आप भी aloo baingan ki sabji घर में बना सकते हैं और मज़े कर सकते हैं। बच्चों को बहुत पसंद आएगी, सभी को पसंद आएगी। तो दोस्तों इस तरीके से आप आलू baingan ki sabji घर में बना सकते हैं। तो दोस्तों कैसी लगी आज की आपको हमारी रेसिपी? अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसी ही एक और रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक बाय बाय।